हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ऑनलाइन स्टडी यूट्यूब चैनल में। मैं नरेंद्र कुमार। दोस्तों यहाँ पे बात करने वाले हैं RRC group D. और दोस्तों RRC group D का आपने फॉर्म भरा है, अगर आपको फॉर्म रिजेक्ट हो गया था, जो कि कोई कारण था जिसमें फ़ोटो, सिग्नेचर या उधर जो कोई एरर था जिसके कारण आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया गया था, तो दोस्तों आपको एक बार फिर मौका दिया जा रहा है। अगर आप अपना फॉर्म सही करना चाहते हैं तो आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे, जो कि एक मैं लिंक दूंगा, और दोस्तों इसमें बताएंगे कैसे आप क्या-क्या भर करके आप अपने फॉर्म को सुधार सकते हैं। तो दोस्तों लगभग चार लाख के बच्चों का यहाँ पे फ़ोटो और सिग्नेचर की वजह से फॉर्म रिजेक्ट हुआ था, तो इसको आप फिर से री अपलोड कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, अगर आपका फ्रेंड या आपका अगर फॉर्म रह गया तो आप इस वीडियो को शेयर करिए, वीडियोस को लाइक करिए, जो कि अधिक से अधिक लोग देख सके, जिनसे उनका फॉर्म सुधर सके, नहीं तो फिर ये दोबारा मौका नहीं मिलेगा। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, एक नोटिफिकेशन जारी हुआ था जिसमें पंद्रह से छब्बीस तारीख तक दिसंबर तक आप अपने फॉर्म में सुधार कर सकते हैं, वो भी फ़ोटो और सिग्नेचर को अपलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कैसे क्या करना है। जैसा कि दोस्तों आप वीडियो में देख सकते हैं, यहाँ पे एक लिंक आपको मिलेगा। ये वाला लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पेस्ट करके डाल दूंगा, जिससे आप डायरेक्ट इस मॉडिफिकेशन लिंक पे जा सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों मॉडिफिकेशन लिंक है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं आर आर सी दो एक दो हज़ार उन्नीस का रिक्रूटमेंट है और लेवल वन और सेवन सी पी सी पे मैट्रिक्स पे है। तो आप इससे भी देख सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों कोई झूठी बात नहीं है, आप यहाँ पे भी देख सकते हैं मॉडिफिकेशन लिंक एक्टिवेट हो गया पंद्रह बारह से आप छब्बीस बारह तक तेईस बजकर उनसठ में यानी बारह बजे रात तक आप इसको कर सकते हैं। इसको सही करने के लिए कैसे करना है इसके बारे में बात करते हैं। अगर दोस्तों आपका ईमेल पे या मोबाइल पे मैसेज आया था कि आपका फ़ोटो की वजह से आपका फॉर्म रिजेक्ट किया गया है, तो सबसे पहले अपना क्या करेंगे, पंजीकरण नंबर यहाँ पे डालेंगे, अपना डेट ऑफ बर्थ डालेंगे और अपना सिक्योरिटी कोड यहाँ पे डाल देंगे और लॉगिन पे क्लिक कर देंगे, जिससे कि आपका फ़ोटो और सिग्नेचर खुल जाएगा। उसके शर्त के अनुसार अपना फ़ोटो और सिग्नेचर आप अपलोड कर देंगे। और बात करते हैं दोस्तों, अगर आपको पता नहीं है कि हमारा फॉर्म कैसा है और आपको ये नहीं पता कि हमारा रजिस्ट्रेशन नंबर क्या था, क्योंकि दोस्तों कई साल हो गए हैं और ये आपके रजिस्ट्रेशन नंबर भी भूल गए हैं या जीमेल वगैरह पे आपको नहीं पता है, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, फॉरगेट पे जाएंगे। तो फॉरगेट करके भी अपना ईमेल आईडी और अपना जो है कि आधार नंबर या अपना नाम डाल करके आप यहाँ से अपना सर्च कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपका रजिस्ट्रेशन नंबर भूल गए तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, उस लिंक पे क्लिक करना पड़ेगा फॉरगेट वाले पे। यहाँ पे सिलेक्ट में आएंगे दोस्तों, सिलेक्ट में मान लीजिए आप किस रेलवे जोन से फॉर्म को फिल किए थे उस जोन के बारे में आपको पता होना चाहिए। अगर नहीं पता है तो एक एक करके आप सभी का चेक कर सकते हैं। यहाँ पे अपना नाम डाल देंगे, डेट ऑफ बर्थ डाल देंगे, फिर ये कैप्चा डाल करके दोस्तों यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर भी फॉरगेट कर सकते हैं। तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में हम लोग यही जानें कि आप मिसिंग अपलोड कैसे कर सकते हैं। और दोस्तों इसमें ये जानकारी अगर आपको पसंद आए तो अपनी वीडियोस को दोस्तों लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले अपने नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।